केरल में एक ट्रांसजेंडर व्यक्ति ने ट्रांसजेंडर लोगों के रोजगार और शिक्षा में आरक्षण के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की। इस दौरान भारत के मुख्य न्यायाधीश डी.वाई.
Someone is attracted, a man is attracted to man, that is considered to be his privacy issue and he can.
Chandrachud, न्यायमूर्ति जेबी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा ने एक नोटिस जारी करके केरल के एक ट्रांसजेंडर व्यक्ति की दायर याचिका पर केंद्र और सभी राज्यों के साथ साथ केंद्र शासित प्रदेशों से जवाब मांगा है। बता दें कि इसी तरह की याचिका का जवाब देते हुए केंद्र सरकार ने जुलाई में कहा था कि ट्रांसजेंडर व्यक्ति नौकरियों और शैक्षणिक प्रवेशों में पहले से ही निर्धारित आरक्षण का लाभ उठा सकते हैं। उनके लिए कोई अलग से आरक्षण प्रदान नहीं किया जा रहा है। इसी साल मार्च में सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रीय कानून सेवा प्राधिकरण यानी कि नालसा बनाम भारत संघ के 2014 के ऐतिहासिक मामले में दिए गए अपने आदेश का अनुपालन नहीं करने का आरोप लगाने वाली एक याचिका पर अवमानना नोटिस जारी किया था। केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिक मंत्रालय के सचिव के दायरे हलफनामे में कहा गया कि ST, SC और SEBC समुदायों में संबंधित ट्रांसजेंडर पहले से ही इन समुदायों के लिए निर्धारित आरक्षण के हकदार हैं। इसके अलावा कहा गया था कि 8 लाख रुपए की वार्षिक पारिवारिक आय वाले ST, SC और SEBC समुदायों के बाहर कोई भी ट्रांसजेंडर स्वचालित रूप से ईडब्ल्यूएस की श्रेणी में शामिल है। अपने ऐतिहासिक फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकारों को ट्रांसजेंडरों को सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्ग के रूप में मानने और शैक्षणिक संस्थानों में प्रवेश और सार्वजनिक नियुक्तियों के मामले में उन्हें सभी प्रकार का आरक्षण देने का निर्देश दिया था और तीसरे लिंग और उनकी लिंग की पहचान को कानूनी मान्यता दी थी।